हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आपका हमारे यूट्यूब चैनल jankarikuchhatke पर एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं सत्रहवीं ई ऑप्शन के बारे में। जी हाँ, आप लोग बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं। तो सत्रहवीं ई ऑप्शन में चार जुलाई को हो रही थी, तो उसमें कौन सा स्लॉट है जो M P G two set top box में जीत कर आया है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपको हमारे चैनल पर dd free dish से जुड़ी सारी अपडेट मिलती रहती हैं। और आप लोगों को मेरा वीडियो बहुत ही दिनों से नहीं मिल रहा होगा, कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, इसीलिए हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे, तो आप लोगों को हम जानकारी नहीं दे पाए थे। तो आप लोगों को हम बताएं कि वो चैनल कौन है जिसने स्लॉट बैन किया है, तो उसका नाम है कलर्स रिश्ते। जी हाँ, आप लोग बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं, कलर्स रिश्ते चैनल जो है उसने स्लॉट बैन कर लिया है और dd free dish पर आ रहा है। और इस चैनल ने नौ पॉइंट छब्बीस करोड़ में स्लॉट जो है वन किया है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि कलर्स रिश्ते ही सिर्फ क्यों आया dd free dish पर, स्टार उत्सव जी अनमोल सोनी पल ये dd free dish पर क्यों नहीं आए हैं, इनके बिना ये कलर्स रिश्ते क्यों आ गया है। तो इसमें एक ही स्लॉट खाली था M P G two set top box में, तो कलर्स रिश्ते ने स्लॉट बैन कर लिया है। और M P G four set top box में दो स्लॉट खाली हैं, तो उसकी ई ऑप्शन भी जल्द की जाएगी। तो उसमें कौन से चैनल when मतलब पार्टिसिपेट करते हैं और कौन आएंगे ये आगे पता चलेगा। और आगे जो M P G four set top box के लिए ई ऑप्शन होगी उसकी डेट जब कंफर्म हो जाएगी तो उसकी जानकारी भी हम आपको ज़रूर दे देंगे। और जो M P G four set top box के लिए पहले ई ऑप्शन रखी गई थी वो आ, मतलब सफल नहीं हुई थी।
हुई थी।
तो कलर्स रिश्ते चैनल जो है dd free dish पर कब ऐड होगा, तो ये ऐड होगा ग्यारह जुलाई को, और ग्यारह जुलाई को ही M P G four set top box के लिए ई ऑप्शन रखी जाएगी। और जो भी चैनल जो है M P G four set top box में अपना स्लॉट बैन कर लेगा वो अठारह जुलाई से ऐड हो जाएगा। तो यही मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी, तो मैंने आप लोगों को बता दी। आपको हमारी दी हुई जानकारी ज़रा सी भी यूजफुल लगी हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपको हमारे चैनल पर dd free dish से जुड़ी सारी अपडेट मिलती रहती हैं। प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगली न्यूज़ लेकर, अगली अपडेट लेकर। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।